Welcome to Gurucool, I am your cool guru. चलिए शुरू करते हैं chemistry फोर्थ chapter जो कि carbon इट्स कंपाउंड है 10th क्लास का। ओके, तो इस chapter को प्रोसीड करने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि इससे इसके पिछले chapter में हमने पढ़ा था कुछ इंपॉर्टेंट compounds के बारे में। For example carbonates, hydrogen carbonates and what are the ionic compounds. हमने देखा था, उनके कुछ प्रॉपर्टीज़ भी देखे थे, आयोनिक compounds के प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, वो कैसे फॉर्म करते हैं। ठीक है, इस chapter में पढ़ेंगे carbon और उससे रिलेटेड uh, उनसे जो compounds बनते हैं उनके बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड जैसे इथेनॉल हो गया, इथेनोइक एसिड हो गया, जो carbon से बनते हैं, जो हमारे डेली लाइफ में काफ़ी यूज होता है, हम उसके बारे में देखेंगे। राइट नाउ हम देखेंगे carbon इट्स कंपाउंड, carbon के स्ट्रक्चर क्या है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, carbon क्यों इतना इंपॉर्टेंट है हमें हमारे chemistry chemistry के लिए। इनके जो ऑर्गेनिक chemistry एक डिवीज़न है chemistry का, एक ब्रांच है, वो totally carbon and its compound पे ही बेस्ड है। Okay, so right now we are going to discuss carbon and its compound. Carbon in our nature is present in everywhere. In case मैं जो आपको दिख रहा हूँ, मेरी बॉडी ये carbon की है, आपका आपके बुक्स जिसे आप पढ़ रहे हैं वो भी carbon का बना हुआ है, आपके घर में वुड लकड़ी वो भी carbon का है। तो हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें हैं, इनकेस बहुत सारी नहीं, इन जनरल जितनी भी चीज़ें हैं उसमें carbon एज अ कंस्टिट्यूएंट पाया जाता है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे एक डायग्राम देखिए, मैंने डायग्राम के जरिए शो किया है। ये तो खैर कुछ स्पेसिफिक फंक्शनल ग्रुप्स को यहाँ मेंशन कर दिया गया है, लेकिन बेसिकली हम यहाँ इन जनरल देखेंगे, जैसे साइट्रिक, जैसे लेमन है, साइट्रिक एसिड के बारे में मैंने बता रखा है, तो लेमन है तो इसके अंदर एसिड पाया जाता है, लेकिन डजंट मैटर, लेकिन इसमें भी carbon पाया जाता है। Okay, then this is alcohol, तो अल्कोहल आल्सो हैज carbon, क्योंकि ये जो आर ग्रुप है ना, basically this is called as methyl group C S three. Okay, ये हम अभी लेटर पढ़ेंगे जब हम इससे प्रोसीड करेंगे। देन पाइनएप्पल, मैंने बता दिया जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर क्या पाया जाता है, तो carbon पाया जाता है। ठीक है, सो यहाँ पे जो आर है इसका मतलब होता है सी एस थ्री, यहाँ पे आर है इसका मतलब भी होगा सी एस थ्री। ओके, एलमोंड्स, बादाम जो आप खाते हैं वो भी आपको carbon उसमें पाया जाता है। और यहाँ पे आप डायग्राम में देखते हैं, यहाँ पे आर का मतलब है सी एस थ्री, यहाँ जितना भी आर दिया हुआ है उसका मतलब समझिएगा कि सी एस थ्री है। ओके, स्ट्रॉबेरी, ये भी आपको इसमें भी carbon पाया जाता है। तो ये तो इन जनरल कुछ फंक्शनल ग्रुप्स हैं। फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं ये हम आगे प्रोसीड करेंगे, लेकिन हमारे आसपास जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स या लिविंग थिंग्स हैं उन सब में carbon प्रेजेंट होता ही होता है। ठीक है, carbon तो जो carbon होता है ना वो प्रेजेंट होता है दो फॉर्म में इन, इन नेचर। एक तो एलिमेंटल फॉर्म में होता है, मतलब कि सिर्फ carbon से ही बना हो। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कोयल, या पेट्रोलियम या आपको आ, कुछ एलो जैसे डायमंड, कुछ एलोट्रॉप्स। अच्छा, एलोट्रॉप्स किसे कहते हैं वो भी आगे देखेंगे। जैसे डायमंड हो गया या आपको ग्रेफाइट जो पेंसिल के जो लीड होती है, पेंसिल की जो लीड होती है, तो ग्रेफाइट वो भी सिर्फ प्योर carbon से बना हुआ है। या आप एक फ्लोरीन आएगा, एक एलोट्रॉप है, एलोट्रॉप किसे कहते हैं मैंने अभी बोला, आगे देखेंगे। तो ये सारी चीजें carbon से बने हैं। तो जो चीज सिर्फ carbon से बनी है दैट इज एलिमेंटल फॉर्म। और कुछ चीजें, कुछ चीजें नहीं, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं नेचर में जो कि आपको carbon से कंबाइन करके बनती हैं, तो उनके बारे में भी हम देखेंगे इस चैप्टर में। जैसे मैंने फॉर एग्जांपल बताया इथेनोइक एसिड हो गया या इथेनॉल हो गया, जो हमारे डेली लाइफ में देखने को मिलता है इथेनॉल, अरे शराब जो लोग पीते रहते हैं, तो उनका भी काफ़ी यूज होता है हमारी डेली लाइफ में। carbon compounds देख लीजिए, फॉर एग्जाम्पल आप डिटर्जेंट या सोप ले लीजिए, वो भी carbon कंपाउंड है, उसमें भी carbon पाया जाता है, सरफ साबुन। सो, हमारे डेली लाइफ में carbon तो हर जगह प्रेजेंट है, ठीक है। चलिए चैप्टर को देखते हैं। So carbon present in elemental forms as allotropes. Allotropes basically कहते हैं वैसे कंपाउंड जो सेम टाइप ऑफ एलिमेंट से बनते हैं, ठीक है। And in combined form as carbon compounds. और कंबाइंड फॉर्म मतलब कंबाइन होकर carbon दूसरे एलिमेंट के साथ या carbon carbon के साथ या carbon हाइड्रोजन के साथ कंपाउंड कंबाइन करके compounds बनाता है। Carbon compounds are food, clothes, medicine and books etcetera. Carbon compounds कुछ भी हो सकता है। फूड, हमारे जो खाना है वो भी carbon कंपाउंड है, वो carbon और carbon से मिलकर के बना है। क्लोथ्स जो हम कपड़े पहनते हैं लाइक दिस, ये भी carbon कंपाउंड है। मेडिसिन जो दवा हम खाते हैं वो भी carbon कंपाउंड होता है। बुक्स मैंने बता दिया। Living things structure are carbon based. जो लिविंग थिंग स्ट्रक्चर है जैसे ह्यूमन, प्लांट, बैक्टीरिया, कोई भी स्ट्रक्चर देख लीजिए, उसमें एटलीस्ट carbon तो प्रेजेंट होगा ही होगा, ठीक है। Carbon present in earth's crust is 0.02% in the form of minerals and as carbonates, hydrogen carbonates and petroleum and coal. देखिए अर्थ क्रस्ट, अगर ये अर्थ है तो अर्थ का जो ऊपर वाला सरफेस है जिस पे हम रहते हैं that is called earth crust. ये अर्थ है तो ये हो गया अर्थ क्रस्ट, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाला सरफेस है ना अर्थ क्रस्ट, इसके अंदर carbon पाया जाता है। इसके अंदर क्या पाया जाता है? carbon. और ये carbon कितना होता है? वो होता है 0.02% ओनली, ठीक है। और ये और ये जो 0.02% मैंने carbon बताया है कि अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है, ये किस फॉर्म में होता है? एज अ मिनरल्स। और मिनरल्स जो होते हैं जैसे कार्बोनेट्स के फॉर्म में, ये हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा है। हाइड्रोजन कार्बोनेट्स के फॉर्म में, जैसे था ना sodium carbonate, sodium hydrogen carbonate. Petroleum, जो पेट्रोल हम यूज करते हैं एज अ फ्यूल, उसमें भी carbon पाया जाता है जो कि अर्थ क्रस्ट से निकाला जाता है। कोल जो हमारे डेली लाइफ में इस्तेमाल होता है, इंडस्ट्रीज हमारी इस्तेमाल करती है कोल, वो भी आपको carbon कंपाउंड है। Carbon in atmosphere is 0.03%। जो एटमॉस्फेयर है उसमें carbon कितना प्रेजेंट है? ओनली 0.03%। देखिए अर्थ क्रस्ट हो या एटमॉस्फेयर हो, उसमें carbon का जो परसेंटेज है कितना कम है, लेकिन इन रियल लाइफ इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ही ज्यादा है। और ये बहुत सारी चीजों में जितने लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं या बहुत सारे compounds में carbon पाया जाता है, ठीक है।
Now examples of organic compounds. Organic compound basically कह सकते हैं वैसे कंपाउंड जो carbon और हाइड्रोजन से बने हो या कुछ और एलिमेंट्स जो carbon से मिलकर के बने हो, तो वैसे, वैसे compounds को हम ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल देख लीजिए, पेपर हो, नेल पॉलिश हो, कैंडल हो, फैब्रिक्स हो, सोप हो या गैसोलीन, ये सारे क्या है ऑर्गेनिक compounds, मतलब carbon और उस carbon and its carbon compound से मिलकर के ये सारी चीजें बनी हुई हैं, ठीक है। अब है bonding of carbon and covalent, bonding of carbon that is the covalent bond. Bonding के बारे में मैंने एक चीज, अ, पिछले चैप्टर में समझाया था, बताया था आयोनिक बॉन्ड किसे कहते हैं। सोडियम और क्लोरीन के बीच में जो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ था और उसके बी-, इसकी वजह से जो बॉन्ड बना था सोडियम और क्लोरीन के बीच में, उसको आयोनिक बॉन्ड कहते हैं। बेसिकली आयोनिक बॉन्ड में क्या होता है, आ, मैंने पहले बताया था आयोनिक बॉन्ड में ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। सोडियम अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है और क्लोरीन अपना इलेक्ट्रॉन आपको, अ, एक्सेप्ट कर लेता है। तो वहां पे क्या, अ, वहां पे जो बॉन्ड बन रहा है वो किसको वजह से बन रहा है, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से बन रहा है। और ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो बॉन्ड बनता है वो आयोनिक बॉन्ड होता है। और ऐसे बॉन्ड जो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं वो काफी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होते हैं, ठीक है। तो फिर कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है sir? Covalent bond in general समझिए कि कोवेलेंट बॉन्ड्स वैसे बॉन्ड होता है जिसमें बॉन्ड बने शेयरिंग करके। किससे? शेयरिंग करके। अ, अब बात है कि शेयरिंग क्यों करते हैं, तो मैं आगे बताऊंगा। शेयरिंग का मतलब कि किसी को, अ, अपनी स्टेबिलिटी को स्टेबल, अपनी स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए क्या कहेगा, भाई ऐसा करो कि हम भी अनस्टेबल नहीं है, तुम भी अनस्टेबल नहीं हो, तुम अपना एक इलेक्ट्रॉन मुझे दे दो, हम अपना इलेक-, एक इलेक्ट्रॉन तुम्हें दे देते हैं और दोनों शेयरिंग करके अपना अपना काम निकाल लेते हैं। तो शेयरिंग करके जब आपको कोई बॉन्ड बनता है तो उसे हम कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है। अब बात आती है कि, अ, शेयरिंग आदमी कोई चीज करता क्यों है, तो वो चीज तो हम आगे देखेंगे। मैं आयनिक बॉन्ड के बारे में बता देता हूँ, अ, जो मैंने अभी, अ, लेक्चर मैंने बता दिया आपको। In the previous chapter we learn about the ionic compounds and its properties, where high melting points and high boiling points, conduct electricity in solution और when in molten form. Okay, Nature of bond in ionic compounds are ionic, and this bond is formed by the transfer of electrons from one atom to the another atom. Also, therefore, the force exists in these bonds are electrostatic type. That's why the bond are so strong. Ionic compounds है उसमें इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर होने की वजह से बॉन्ड बन रहा है, और आपको पता है movement of electrons leads to the conduction of electricity. तो आयोनिक compounds चाहे वो वाटर में हो या किसी सॉल्यूशन में हो या मॉल्टन फॉर्म में हो, सॉलिड स्टेट में नहीं, मैंने पहले एक्सप्लेन कर रखा है, सॉलिड स्टेट में आयनिक कंपाउंड हो या कोई भी कंपाउंड हो, वो इन जनरल इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है, ठीक है। तो आयनिक कंपाउंड सॉलिड स्टेट में नहीं करेंगे, लेकिन अगर वो सॉल्यूशन के फॉर्म में है या मॉल्टन फॉर्म में है तब वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे। क्यों करते हैं मैंने पिछले बता दिया है। लेकिन यहाँ पे राइट now आपको इस चीज को ध्यान देना है कि आपको ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को इलेक्ट्रिसिटी होता है तो कोवेलेंट जो बॉन्ड्स होता है उसमें ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो हो नहीं रहा है, वहां पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। और शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन में ना इलेक्ट्रॉन टोटली ट्रांसफर होता है, ना टोटली आपको मतलब ना ही टोटली ट्रांसफर होता है, वहां सिर्फ शेयर होता है। जब शेयर होता है तो वहां पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन की बात ही नहीं आएगी, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन की बात नहीं आएगी, इसीलिए जो carbon एंड इट्स कंपाउंड होते हैं that are poor conductor of electricity. ठीक है, ये चीज मैंने आगे लिखी हुई है, वह लिखा हुआ है, आगे देख लीजिएगा आप। चलिए अब हम carbon की प्रॉपर्टीज देखते हैं। मैंने आयनिक कंपाउंड बता दिया जो पिछले चैप्टर का है, अब हम carbon की प्रॉपर्टी देखेंगे। Carbon are poor conductor of electricity. Carbon क्यों पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है? देखिए ऐसे तो ये चीज तीन चार बार आएगी, मैं तीन चार बार रिपीट भी करूंगा ताकि आपको चीजों को चीजें आपको याद हो जाएं। ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन और शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन किसी भी कंपाउंड को क्यों इंपॉर्टेंट है? आखिर में आप देखिए कोई कंपाउंड कोई बॉन्ड बन रहा है वो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बन रहा है, कोई बॉन्ड बन रहा है वो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बन रहा है। बेसिकली देखिए दो चीज है जो हमेशा याद रखिएगा, कभी भी बॉन्ड फॉर्मेशन तब होता है जब एटम जो है वो स्टेबल नहीं है या वो अप, उनका जो इनर्टनेस है, मतलब उन्हें जितना इलेक्ट्रॉन चाहिए वैलेंस शेल के अंदर उतना नहीं है। ठीक है, तो वो क्या कंप्लीट करने की कोशिश करता है, वो कहते हैं वो ये हर एटम ये कोशिश करता है कि जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है वो कंप्लीट हो जाए, और कंप्लीट हो जाएगा तो फिर उसके बाद वो स्टेबल हो जाएंगे। सोडियम के केस में हमने देखा था कि इसमें एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन आपको लूज कर देता है, और क्लोरीन के पास सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये आपको क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लेता है, तो इसके आठ हो गए, और ये ये लूज कर दिया तो इसके भी अकाउंट जैसे टू एट वन, ये आपको अरेंजमेंट ऑफ वैलेंस शेल है। और क्लोरीन के केस में देखिए टू एट सेवन, तो इसने अपना लूज किया है जब, तो ये आपको सोडियम हो गया टू एट और क्लोरीन हो गया टू एट एट। तो यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो आउटर मोस्ट शेल है उसको कंप्लीटली फिल करने के लिए ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। फिर सवाल है कि सर आखिर में कोई एलिमेंट कितना ट्रांसफर कर सकता है। चलिए यहाँ पे सोडियम के पास एक, एक इलेक्ट्रॉन था, ये किसी से सात इलेक्ट्रॉन नहीं ले सकता। आप तो ये भी कह सकते हैं ना सर ये तो सात इलेक्ट्रॉन भी ले सकता, नहीं ले सकता, उतनी कैपेसिटी उतनी एनर्जी है इसके पास नहीं है, तो ये सात इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं कर सकता। ठीक है, और अगर ये सात इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर दे कर भी लेगा तो इसका जो एटम है वो स्टेबल नहीं होंगे, वो टूट जाएंगे। तो सोडियम जो एलिमेंट, जो सोडियम जो एटम है, सोडियम जो एलिमेंट है वो क्या चाहेगा, या छोड़ो किस लिए सात इलेक्ट्रॉन को लेना जब उसकी स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, वजूद ही नहीं रहेगा, तो क्यों ना अपना एक इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया जाए, उसको डोनेट कर देते हैं हम, मैं स्टेबल हो जाऊंगा। तो सोडियम चालाकी क्या करता है, वो एक इलेक्ट्रॉन दे देता है। वहीं पर क्लोरीन क्या करता है, क्लोरीन आपको सात इलेक्ट्रॉन किसी को वो वो भी नहीं दे सकता। जब सात इलेक्ट्रॉन दे देगा तो भाई क्लोरीन के पास चार्ज आ जाएगा। कितना चार्ज आ जाएगा? प्लस सेवन चार्ज आएगा। प्लस सेवन क्लोरीन भाई वो खुद अनस्टेबल हो जाएगा, कहेगा भाई मेरे पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं बचे, और मतलब इलेक्ट्रॉन बहुत कम हो गए उसके पास और वो अनस्टेबल हो जाएगा। तो जब अनस्टेबल होगा तो वो क्या सोचेगा, क्यों ना किसी से एक इलेक्ट्रॉन ले लूं और मैं भी अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लूं। तो सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है और क्लोरीन उसी इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, तो यहाँ पे एक बॉन्ड बनता है। तो बॉन्ड क्यों बन रहा है? ट्रांसफर की वजह से बन रहा है। तो मैं इस चीज को कंटिन्यू करता हूं कि जो ट्रांसफर ऑफ बॉन्ड है वो ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। लेकिन बहुत केस होता है कि आप ये पूछिए कि सर ठीक है कोई एलिमेंट एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो मैक्सिमम कितना डोनेट कर, कर सकता है? वो है तीन। अगर किसी ए, किसी एलिमेंट या एटम को अगर स्टेबल होना है तो मैक्सिमम कितने एलिमेंट वो डोनेट कर सकता है? तीन कर सकता है। तीन से ज्यादा डोनेट नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? उसके रीजंस आगे हम देखेंगे। वैसे ही कोई भी एलिमेंट कितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है तो मैक्सिमम तीन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर एक्सेप्ट कर सकता है, वन टू या थ्री, उससे ज्यादा एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो उसके भी रीजंस हम आगे देखेंगे। लेकिन अगर चार की बात है सर, क्या होगा अगर चार इलेक्ट्रॉन है, जैसे carbon के केस में देख लीजिए, carbon के ग्रुप में देख लीजिए सर उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स तो फोर है, आपने कहा तीन डोनेट कर सकता है कोई एलिमेंट या तीन एक्सेप्ट कर सकता है। तो ऐसे केस में यही पे जो कंसेप्ट आता है वो आता है कोवेलेंट बॉन्ड का। अब चार इलेक्ट्रॉन है तो अब चार इलेक्ट्रॉन वो किसी को डोनेट नहीं कर सकता और ना वो किसी से चार इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता। अब ये क्या करेंगे, ये शेयरिंग करेंगे। वो क्या करेगा, अपने चार इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे चार इलेक्ट्रॉन से शेयर करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सो शेयरिंग का कंसेप्ट ही आता है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि हम ना तुमको दे रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं टोटली, ना हम तुमसे टोटली ले रहे हैं। चल भाई चार इलेक्ट्रॉन हम तुम्हें अपना देते हैं carbon, और चार इलेक्ट्रॉन तुम अपना दो, जो दूसरा एलिमेंट है चाहे वो carbon ही क्यों ना हो, और दोनों हम आपस में क्या कर लेते हैं, शेयरिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो शेयरिंग का कंसेप्ट आता है इसलिए क्योंकि कोई भी एलिमेंट चार इलेक्ट्रॉन ना टोटली डोनेट कर सकता है ना टोटली एक्सेप्ट कर सकता है, okay. So sharing leads to the formation of bond which is known as covalent bond. तो कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से। सो द carbon, जो भी carbon है, जो भी नॉन मेटल्स है, आपको पहला carbon एक नॉन मेटल है, मैंने पहले बता दिया मेटल है नॉन मेटल्स में। तो carbon क्या है? पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। क्या है? पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। क्यों पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है? बिकॉज यहाँ पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आपको carbon एग्जिस्ट करता है, जो भी इसके compounds हैं, इसलिए जो भी carbon compounds होंगे वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होंगे। सेकंड है low melting and boiling points. Carbon के जितने भी compounds होते हैं उनके अंदर low melting and boiling points क्यों होते हैं? आयनिक कंपाउंड केस में आपने देखा था कि वहां पे जो है जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट वो काफी शार्प होता है, काफी ज्यादा होता है, लेकिन carbon के कंपाउंड में काफी कम होता है। आखिर में क्यों कम होता है, देखिए मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूं। बेसिकली होता क्या है इन जनरल, <clears throat> जैसा कि C S C L three है, तो C S C L three को जो आप आगे ये, ये स्ट्रक्चर लिखना आप सीख लेंगे, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं। यहाँ पे देखिए जो carbon यहाँ पे क्लोरीन से जुड़ा हुआ है, इसके बीच में जो बॉन्ड है ये बॉन्ड तो स्ट्रांग है, लेकिन सपोज के C S C L three एक कंपाउंड ये हो गया, C S C L three ये दूसरा कंपाउंड हो गया, इनके बीच में जो बॉन्डिंग है, ये बॉन्ड वीक बॉन्ड होता है। कैसा होता है? वीक बॉन्ड होता है। तो इन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स जो बॉन्ड होता है carbon compounds का, वो वीक बॉन्ड होता है, लेकिन इन द मॉलिक्यूल जो carbon कंपाउंड होता है वो बॉन्ड कैसा होता है? स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, ठीक है। तो ये जो in between the carbon intermolecular जो बॉन्ड होता है carbon compounds का, वो काफी वीक होता है। इसी वजह से इनकी जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट होती है वो का, क्या होती है? काफी कम होती है, ठीक है। आप फॉर एग्जांपल देख लीजिए, ये ncert का डाटा है, एसिटिक एसिड है, इसके जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 290 है, जस्ट 290, मतलब आप देख लीजिए 273, अ, आपको हो गया, अ, 17 डिग्री सेल्सियस पे ये मेल्ट कर, अ, 17 डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट कर जाएगा। बॉइलिंग पॉइंट देखिए 391 है, जस्ट 391 डिग्री केल्विन, अ, सॉरी, थ्री, अ, 391 केल्विन पे ये आपको बॉयल कर जाएगा। ये आपको carbon कंपाउंड है। क्लोरोफॉर्म देख लीजिए 209 डिग्री, अ, 209 केल्विन है और बॉइलिंग पॉइंट आपको 334। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चाहे इथेनॉल हो गया या मीथेन हो गया, इनके जो, अ, melting points and boiling points देखिए कितने कम है। तो इसलिए कम है because the force of interaction between the molecules of the carbon compounds are so weak. Okay, मैंने लिख दिया यहाँ पे, the force of attraction between the molecules are not strong, therefore melting point and boiling points are low. ठीक है, now non conductor of electricity मैंने बता दिया, carbon, uh, and its compounds are non conductor of electricity. और नॉन कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी से, क्योंकि कंडक्टर, uh, कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मैंने बताया कि बेसिकली वहां पे क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो भाई यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर का कोई जिक्र ही नहीं है carbon compounds में, वहां पे तो शेयरिंग ऑफ बात होती है। किसकी बात होती है? शेयरिंग की बात होती है। So non conductor of electricity जब है तो इससे आप कंक्लूड कर सकते हैं कि that the bonding in this compound does not give rise to any ions. जब ट्रांसफर ऑफ compounds होता है तो वहां पे आयंस का फॉर्मेशन होता है। फॉर एग्जांपल सोडियम NaCl का केस में देखिए, ये इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया और इसने, अ, क्लोरीन ने उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लिया, तो NaCl पे आपको, अ, NaCl पे नेट चार्ज आएगा पॉजिटिव और क्लोरीन पे नेट चार्ज आएगा नेगेटिव। और आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्शन के लिए किसका जरूरत पड़ता है? आयंस की जरूरत पड़ती है और इलेक्ट्रॉन्स के ट्रांसफर की जरूरत पड़ती है। तो जब आयंस ही नहीं बनेंगे, जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर ही नहीं होगा तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कैसे होगा? तो, तो ये तो है कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन कैसे होता है। तो अगर carbon its compound non conductor of electricity है तो इसका ये मतलब है कि ये आयंस बनाते ही नहीं है, और जाहिर सी बात है आयंस कैसे बनाएंगे, ये तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से इनके compounds बनते हैं, ठीक है।
इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ, uh, carbon देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसे कहते हैं? Arrangement of electrons around the atom, around the nucleus of an atom, उसे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं, ठीक है। किसी भी एटम में, किसी भी, कोई भी एटम है उसके न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स का अरेंजमेंट जो होता है उसको हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो है ये, ये carbon का न्यूक्लियस है, ठीक है, और ये देखिए ये है के सेल, इसको कह लीजिए के सेल है, और ये है एल, एल सेल। तो पहले सेल में कितने दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, तो आपको पता है number of electrons in each cell ये किस फॉर्मूला से डिसाइड होता है, टू एन एस स्क्वायर से। ये मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, खैर यहां भी देख लीजिए। तो फर्स्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, n equal to one, two N square मतलब टू। सेकेंड सेल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है वो हम देखेंगे, टू, टू का whole square that is eight, okay. तो फर्स्ट सेल में टू इलेक्ट्रॉन, सेकेंड सेल में फोर इलेक्ट्रॉन। होना कितना चाहिए सेकेंड सेल में, एट इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, लेकिन है कितना, फोर है, मतलब carbon साहब को चार इलेक्ट्रॉन और चाहिए अपने सेकेंड सेल को कंप्लीट करने के लिए। मैंने, और ये चार इलेक्ट्रॉन तो इनको मिलेगा नहीं, क्योंकि मैंने बता दिया पहले कि चार इलेक्ट्रॉन ना ये किसी, ना ये किसी से कंप्लीटली ले सकते हैं ना कंप्लीटली किसी को दे सकते हैं, तो ऑप्शन एक ही बचता है भाई शेयरिंग कर लो, ठीक है। देखिए फॉर एग्जाम्पल शेयरिंग का कंसेप्ट क्या होता है, सपोज करिए मैं एक बिजनेस करना चाहता हूं और मेरा दोस्त वही बिजनेस करना चाहता है। बिजनेस में जो कुल लागत है वो है एक लाख रुपए, कितने, एक लाख रुपए, लेकिन मेरे पास टोटली फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है, मेरे दोस्त के पास भी फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है। मैं अकेले वो बिजनेस नहीं कर सकता क्योंकि मुझे वन लाख रुपीज चाहिए, और मेरा दोस्त भी वो बिजनेस सेम बिजनेस करना चाहता है जो मैं करना चाहता हूं, पर वो भी बिजनेस नहीं कर सकता क्योंकि उसके पास फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड ही रुपीज है। तो हम दोनों क्या कहेंगे, कहेंगे मैं जाऊंगा अपने दोस्त के पास, कहूंगा सुनो बात तो भाई देखो बिजनेस तो सेम ही करना है, तो क्यों ना तू अपना फिफ्टी थाउजेंड मुझे दे दे, मतलब फिफ्टी थाउजेंड तू लगा दे बिजनेस में और मैं भी लगा देता हूँ, एक लाख हो जाएगा, फिर हम दोनों मिल करके ये बिजनेस कर लेते हैं और जो फायदा होगा हम दोनों आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। तो in the same way chemistry भी ऐसी वर्क करती है, जहां पे लेन देन का चक्कर खत्म हो जाता है कि भाई अब ट्रांसफर तो हो नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है, तो क्या करें, तो भाई ऐसा करो कि तुम अपना इलेक्ट्रॉन, अ, शेयर करो मुझसे, मैं अपना इलेक्ट्रॉन तुमसे शेयर करते हैं और दोनों अपना काम निकालते हैं। इसी प्रिंसिपल पे chemistry वर्क करती है, ठीक है। जितने carbon compounds के जितने कोवेलेंट बॉन्ड है इसी कंसेप्ट पे वो चलता है। Now note the reactivity of the elements is explained as the tendency to attain a completely filled outer shell, that is to attain the noble gas configuration. ये मैंने पहले भी बता दिया है, अभी बता देता हूं फिर से।
कोई भी, चल इन जनरल मैं बात करता हूं, ये अभी इसको मैं, इसके एग्जांपल के बाद बताऊंगा। कोई भी चीज रिएक्टिव कब होता है, जैसे फॉर एग्जांपल कोई इन ह्यूमन नेचर देखिए, कोई भी बहुत ज्यादा वर्क क्यों करता है, क्योंकि उसे किसी चीज की ख्वाहिश होती है, एक्सपेक्टेशंस होता है, तभी ना आप काफी काम करते हैं। जैसे आपको काफी ख्वाहिश है टॉप करने का, तो वहां पे क्या है कि आप किसी ना किसी चीज को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जब एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप काम करेंगे, काम करें तो आप रिएक्टिव हैं, ठीक है। इन द सेम chemistry, जब कोई चीज आपको आ, उसके मतलब उसे स्टेबल होने के लिए उसके outer most outer most valence shell के अंदर, आउटर मोस्ट शेल जिसको वैलेंस शेल कहते हैं, अगर वो उसके जो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जितने होने चाहिए अगर उतने हैं, तब तो वो किसी से रिएक्शन नहीं करेगा, वो तो बिंदास है, वो तो कहेगा भाई मुझे जितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए मेरे पास तो उतने हैं, तो जाहिर से मैं किसी से रिएक्शन नहीं करूंगा। इन जनरल लाइफ अगर मेरे पास, अगर मैं टॉप कर गया या ऐसा होगा कि भाई आ, मुझे तो कोई इशू नहीं है, मैं तो जैसे आपकी क्लास में टॉपर्स होते हैं भाई अरे तो टॉप कर रहा हूं मैं तो यार टॉप पे टॉप कर रहा हूं, उसे क्या होता है बहुत ज्यादा भाग दौड़ करने की या बहुत ज्यादा मेहनत करने की, कोई मसला उसको जरूरत ही नहीं इस चीज को मेहनत करने के लिए, क्योंकि वो स्टेबल है। तो जब भी कोई चीज स्टेबल होती है तो वो रिएक्टिव नहीं होती है। chemistry में ये पॉइंट हमेशा याद रखिएगा, जो चीज स्टेबल है इसका मतलब वो काफी वो नॉन रिएक्टिव है, वो वो रिएक्, वो रिएक्शन नहीं करेगा किसी से, और जो रिएक्शन नहीं करेगा इसका मतलब एक और चीज याद रखिएगा, जो बॉन्ड बना है मतलब अगर वो किसी से अटैच होकर के अगर वो नॉन रिएक्टिव हो गया तो मतलब जो बॉन्ड बन रहा है वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, ठीक है। तो एक ये एक ये पैरामीटर याद रखिएगा। खैर वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड वाले पैरामीटर पैरामीटर तो आगे आएगी, लेकिन यहाँ पे याद रखिएगा अगर कोई चीज नॉन रिएक्टिव है, चाहे वो इन नेचर जनरल लाइफ में हो या chemistry में हो, इसका मतलब है कि उससे जो चाहिए वो कंप्लीट हो गया है। chemistry के एस्पेक्ट से देखेंगे तो उसे क्या चाहिए, उसका चाहिए कि जो आउटर मोस्ट शेल इलेक्ट्रॉन है, सॉरी आउटर मोस्ट जो आउटर शेल है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए अगर उतने इलेक्ट्रॉन्स हैं तो वो नॉन रिएक्टिव है, अगर उतने इलेक्ट्रॉन्स नहीं है जैसे सात है तो उसे एक इलेक्ट्रॉन किसी से छीनना पड़ेगा तो वो रिएक्टिव हो जाएगा, किसी के पास एक इलेक्ट्रॉन है तो अपने इलेक्ट्रॉन किसी को दे करके खुद वो ऑक्टेट हो जाएगा। तो अगर outer electrons outer electrons shell के अंदर कम है तो वो किसी से रिएक्शन करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा, ठीक है। So the, the, the reactive the reactivity of elements is explained as their tendency to attain a completely filled outer shell, that is to attain the noble gas configuration. यही जो है ना कि कंप्लीट नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं। देखिए नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन किसे कहते हैं कि किसी भी uh, जो नोबल गैसेस होते हैं, जो आपको हीलियम है, नियॉन है, ऑर्गन, क्रिप्टॉन, जेनॉन, रेडॉन, इनके जो आउटर शेल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आउटर शेल इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट होते हैं। अब आउटर शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट होगा तो ये नॉन रिएक्टिव होंगे, और जो चीज नॉन रिएक्टिव होती है उसे क्या कहते हैं, नोबल कहते हैं। क्या कहते हैं, नोबल या इनर्ट कहते हैं। इसीलिए ये जो पीरियोडिक टेबल का एटीन्थ ग्रुप है, सबसे लास्ट ग्रुप है, जिसको हम जीरो ग्रुप भी कहते हैं। जीरो ग्रुप इसीलिए कहते हैं कि नॉन रिएक्टिव होता है, ये किसी को इलेक्ट्रॉन ना देता है ना किसी से लेता है, इसलिए जीरो ग्रुप कहते हैं। और एटीन ग्रुप होता है, आप जब पीरियोडिक टेबल देखेंगे सबसे लास्ट में आता है। तो इनका, अ, कोई भी एलिमेंट क्या चाहता है कि इनके जैसा कॉन्फ़िगरेशन उनका हो जाए, मतलब आउटर, अ, जो शेल है जिसे वैलेंस शेल कहते हैं वो उसके अंदर टोटली कंप्लीटली फिल्ड इलेक्ट्रॉन्स हो जाए, ठीक है। तो वही ये चीज लिखता है कि the reactivity of elements is explained, uh, explained as their tendency to attain a completely filled outer shell, है ना, that is to attain the noble gas configuration, ठीक है। सो जो मैंने कोवेलेंट बॉन्ड के नेचर के बारे में बताया था, उसके रीजन समझाए थे, उसी का एक्सप्लेनेशन है, आप यहाँ पे देखिए। It could gain 4 electrons forming C plus anion, uh, C plus नहीं होगा, सॉरी माफ करिएगा, that is C minus anion, but it would be difficult for the nucleus with 6 protons to hold on to the 10 electrons, that is 4 extra electrons. देखिए अब, अब carbon है, carbon के पास है आपको 2 इलेक्ट्रॉन और 4, 6 इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं। प्रोटॉन कितना है, प्रोटॉन है 6। अब ये क्या किया, दूसरे से 4 इलेक्ट्रॉन ले लिया, जब 4 इलेक्ट्रॉन ले लिया तो ये हो गया आपको टोटल 2 एंड 4 4 8, तो टोटल हो गया 10 इलेक्ट्रॉन्स, पर प्रोटॉन तो अभी भी 6 ही है। तो जब प्रोटॉन 6 है, इलेक्ट्रॉन 10 हो गए हैं, तो अब क्या है, यहाँ लिखता है कि it is difficult for the nucleus with 6 protons to hold on to the 10 electrons, that is 4 extra electrons. जो न्यूक्लियस है carbon का, वो आपको उसके बाहर अब 10 इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, उसको वो कंबाइन, उसे पकड़ करके नहीं रख पाएगा, वो, वो अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। बहुत डिफिकल्ट होगा न्यूक्लियस के लिए, उसके पास उतना एनर्जी नहीं आएगी। देखिए न्यू, सपोज करिएगा मैं न्यूक्लियस हूं carbon के, तो मैं 4 इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रख सकता हूं, लेकिन, आ, आ, सॉरी, आ, हाँ, चार, 6 इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रख सकता हूं। अब भाई तूने 4 इलेक्ट्रॉन और देखता, अब मैं 10 इलेक्ट्रॉन को पकड़ के रखने में बहुत मुश्किल होगी carbon के न्यूक्लियस को, ठीक है। तो एक तो पहला पहला रीजन ये है कि कोई भी, अ, जो carbon होते हैं वो 4 इलेक्ट्रॉन इसलिए नहीं रखते हैं, इसलिए नहीं वो अपने ऑक्यूपाई, मतलब कि 4 इलेक्ट्रॉन वो इसलिए अट्रैक्ट नहीं कर पाते हैं या किसी से ले नहीं सकते हैं क्योंकि उनका न्यूक्लियस the, बाह, उनके बाहर जो 10 इलेक्ट्रॉन उसको वो संभाल नहीं पाएगा। दूसरा है कि it could lose 4 electrons forming C plus, C plus, C plus four cation. और सपोज करें ठीक है चलिए सर, अगर 4 इलेक्ट्रॉन वो पकड़ के नहीं रख सकता तो क्यों ना 4 इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, but it will require a large amount of energy to remove 4 electrons, leaving behind a carbon cation with 6 proton in its nucleus holding on to the just 2 electrons. अब क्या है कि 4 इलेक्ट्रॉन्स वो लेकर के वो क-, वो, अ, 10 इलेक्ट्रॉन को, अ, जो carbon का न्यूक्लियस है वो, अ, मेंटेन नहीं कर सकता। अब एक साथ 4 इलेक्ट्रॉन आप रिमूव कर दिए, 4 इलेक्ट्रॉन रिमूव करने के लिए इतनी एनर्जी की जरूरत पड़ेगी जो carbon के पास है ही नहीं।
तो दोनों जो कंसेप्ट है लूज करने का और गेन करने का, यहाँ दोनों कंसेप्ट ही खत्म हो गया कि भाई वो तो लूज भी नहीं कर सकता और गेन भी नहीं कर सकता। अगर उसे लूज करना चाहे इलेक्ट्रॉन तो उस, उतनी एनर्जी नहीं है carbon के पास, और अगर वो चाहे इलेक्ट्रॉन अगर गेन करता है तो उसका न्यूक्लियस उन, उन बाहरी के दस इलेक्ट्रॉन को वो मैनेज नहीं कर पाएगा। तो दोनों जो आपका जो क्वेश्चन राइज हो रहा है कि carbon क्यों नहीं लूज करता है गेन करता है, वो यहाँ पे खत्म हो जाता है दोनों इश्यूज। तो अब है कि सर फिर उसका ऑक्टेट कैसे कंप्लीट होगा, मतलब उसके बाहरी शेल में कैसे इलेक्ट्रॉन्स के जितने होने चाहिए वो कंप्लीट होंगे। तो मैंने बताया कि वो शेयर करेगा, आप क्या करेगा, शेयरिंग करेगा। यहीं से कोवेलेंट, ये एक्चुअली कोवेलेंट बॉन्ड का क्यों कोवेलेंट बॉन्ड बनता है उसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पे है। Both of the above issues can be solved by sharing its valence electrons. Valence electrons किसे कहते हैं? Outermost shell of the atom को वैलेंस शेल कहते हैं, उसमें रहने वाले इलेक्ट्रॉन्स को क्या कहते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। So sharing its valence electrons with atoms of carbon और with atoms of other elements. चलिए dot structure of hydrogen, dot structure of hydrogen देखिए। हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है वन होता है, ठीक है। इसमें प्रोटॉन एक होगा, इलेक्ट्रॉन एक होगा और न्यूट्रॉन जीरो होता है, क्योंकि हाइड्रोजन का जो मास होता है दैट आल्सो बिकम्स वन, और जो मास होता है ये होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ये वन, प्रोटॉन हमको पता है वन है, plus x equal to one, तो x equal to zero, तो न्यूट्रॉन भी क्या हो गया, जीरो हो गया। यहां देखिए अब जो है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन है वन इलेक्ट्रॉन, और ये फर्स्ट शेल है, तो फर्स्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं। कितने रह सकते हैं बताओ, टू इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं। जब फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं तो इसके पास है कितना, वन, वन ही इलेक्ट्रॉन है। फिर दूसरा हाइड्रोजन है, इसके फर्स्ट शेल में भी दो इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, लेकिन है यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन। तो अब है कि अब ये या तो ये अपने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दे, ठीक है, नहीं तो एक इलेक्ट्रॉन किसी से गेन कर ले, ठीक है, चाहे लूज करके अपने आप को भाई चल भाई हम कटायन बन गए, या किसी से गेन कर ले, नहीं तो क्या कर ले, थर्ड शेयर कर ले। अब यहाँ पे क्या किया कि हाइड्रोजन जो है अपना एक इलेक्ट्रॉन दूसरे हाइड्रोजन को दे दिया, दूसरा हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन पहले वाले को दे दिया। जब यहाँ पे उसने अपना अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किया तो आपको एक बॉन्ड बना जिसे हम कोवालेंट बॉन्ड कहते हैं। देखिए हाइड्रोजन के पास कितना है, एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरा हाइड्रोजन के पास दूसरा इलेक्ट्रॉन है, इसने इसको दिया, इस, इसको शेयर किया, एक दूसरे का आपस शेयर किया और इसने एक बॉन्ड बनाया एस टू, ठीक है। सो हाइड्रोजन अब यहां पे देखिए जब ये शेयर करेगा तो दो इलेक्ट्रॉन्स हो गए, तो अब देखिए इसके, इसके पास कितने हो गए, इसके पास हो गए दो इलेक्ट्रॉन्स इस हाइड्रोजन के पास, और इस हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन हुआ, वो भी दो इलेक्ट्रॉन हो गया। तो यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन का डुप्लेट हो गया और इस हाइड्रोजन का भी डुप्लेट हो गया।
डुप्लेट मतलब टू इलेक्ट्रॉन्स। अब देखिए ये जो हाइड्रोजन का डुप्लेट हो रहा है, बेसिकली क्या है कि जो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, अब इसके पास टू एन स्क्वायर के हिसाब से इसके फर्स्ट के सेल में टू इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए। टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स है? टू, लेकिन है कितना? वन इलेक्ट्रॉन। तो ये एक वन इलेक्ट्रॉन है और दूसरा वन इलेक्ट्रॉन आपको ये मान लीजिए हाइड्रोजन फर्स्ट और हाइड्रोजन सेकेंड, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको शेयर कर देगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन इसको शेयर कर देगा। तो ये देखिए ये एक इलेक्ट्रॉन, ये एक इलेक्ट्रॉन, तो इनका भी काम हो गया और इनका भी काम हो गया, यहाँ पे शेयरिंग हुआ। तो जो बॉन्ड शेयरिंग की वजह से बनता है that is a covalent bond. तो H two molecule, molecule किसे कहते हैं तो बच्चों? मॉलिक्यूल कहते हैं when same element से मिलकर के जो कंपाउंड बनता है that is a molecule. Okay, तो H two molecule में जो बॉन्ड है इज कोवेलेंट और आयोनिक, कोवेलेंट नॉट आयोनिक, ठीक है। अब देखिए क्लोरीन, देखिए आप क्लोरीन यहाँ पे डायग्राम तो दे रखा है, क्लोरीन वाले का भी देखिए आप, क्लोरीन का जब डॉट स्ट्रक्चर बनाएंगे तो इसके आउटर शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। एक और क्लोरीन है उसके आउटर शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, उसे एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब क्या किया कि ये एक इलेक्ट्रॉन इसको, इसको यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया, शेयर कर दिया, और इसने अपना इलेक्ट्रॉन इससे शेयर कर दिया। जब शेयर किया तो आपको ठीक है, अब यहाँ देखिए ये शेयर किया तो इसके आउटर शेल में हो गए आठ इलेक्ट्रॉन, इसने इससे शेयर किया तो इसके भी आउटर शेल में हो गए कितने, आठ इलेक्ट्रॉन। तो शेयर करके इन्होंने कंप्लीट किया तो इसलिए इनके बीच में बॉन्ड होगा, कैसा होगा, कोवेलेंट बॉन्ड होगा। वैसे देखिए ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का देखिए टू सिक्स, तो बाहरी सेल में यहाँ पे देखिए डायग्राम में एक ऑक्सीजन एटम है जिसके बाहरी सेल में है एक इलेक्ट्रॉन, दो, तीन, चार, पांच, छह। तो वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, छह हैं। इसे कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो। इसको देखिए इसके वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, दूसरे ऑक्सीजन उसमें छह ही होगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। इसे भी कितना चाहिए, इसे नॉन रिएक्टिव होने के लिए, स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए आउटर शेल में, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो अभी क्या करेगा, किसी से दो इलेक्ट्रॉन लेगा और दो इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा तो क्या, तो एक तो है कि ट्रांसफर कर ले, आयनिक कंपाउंड बना, दूसरा है कि शेयरिंग कर ले। तो अब ऑक्सीजन क्या करेगा, ऑक्सीजन ऑक्सीजन दोनों मिलकर क्या करेंगे, कहेंगे भाई देख दो इलेक्ट्रॉन मैं अपना देता हूं तुमको, तू दो इलेक्ट्रॉन मुझे दे। यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन है, मैं सिर्फ वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स लिख रहा हूं, ठीक है, इसके वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन और दूसरा ऑक्सीजन है इसके वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन। ये दोनों ने क्या किया, अपने दो दो इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लिया। जब शेयर कर लिया तो अब ये देखिए ये एक हो गया। अब, अब इसके वैलेंस शेल में कितना हो गया, टोटल आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया और ये साहब के भी टोटल आठ इलेक्ट्रॉन हुए तो इनका भी ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, दोनों स्टेबल हो गए। अब देखिए जब एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयर होती है, क्या होती है, जब एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयर होती है तो वहां पे सिंगल बॉन्ड बनता है। क्या बॉन्ड बनता है, सिंगल बॉन्ड। तो जब सिंगल बॉन्ड दिखे तो आप समझ लीजिए टू इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हुआ है। जब डबल बॉन्ड दिखे तो आप समझ लीजिए आप समझ लीजिए वहां पे दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, टोटल फोर इलेक्ट्रॉन्स। और ट्रिपल बॉन्ड देख लीजिए, इसका मतलब है टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन है जो आपस में शेयर हुए हैं, मतलब थ्री इलेक्ट्रॉन्स ईच, ठीक है। अब चार, चार बॉन्ड देख लीजिए, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा भाई, चार बॉन्ड शेयरिंग में नहीं जाता है, फोर बॉन्ड एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। तो टोटल मैक्सिमम शेयरिंग कितना होता है आपको, टू इलेक्ट्रॉन्स का होता है, सॉरी थ्री इलेक्ट्रॉन्स का होता है, ठीक है। अब ऑक्सीजन के केस में देखिए, अब ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है तो अब ये क्या होगा, ये आपको कम, ये जब दो दो जो मॉलिक्यूल बनेगा वो बनेगा O2, और O2 कैसा होगा, कुछ ऐसा होगा, ठीक है। नाउ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन देखिए, नाइट्रोजन के जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे दैट इज टू एंड फाइव, इसका जो आउटर कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे ऐसा। अब नाइट्रोजन को अपने वैलेंस शेल को कंप्लीट करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए। मैंने क्या कहा कि आ, जो शेयरिंग है वो मैक्सिमम तीन इलेक्ट्रॉन कर सकता है। अब क्या करें, एक और इलेक्ट्रॉन, एक और आपको साहब है, दूसरे नाइट्रोजन है, इनको भी तीन इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये क्या करेगा, अपना तीन इलेक्ट्रॉन उठेगा तो इनको दे देगा, और ये अपना तीन इलेक्ट्रॉन उठेंगे तो इसको दे देंगे। तो नाइट्रोजन तीन इलेक्ट्रॉन, ये देखिए, तो ट्रिपल बॉन्ड, ये N two, N triple one, इसका डॉट स्ट्रक्चर यहाँ पे दे रखा है, आप देख लीजिए। तो यहाँ पे क्या किया, ये दोनों carbon देखिए, इसीलिए मैंने पिछले चैप्टर में कहा था कि जो कम, जो carbon, जो नॉन मेटल्स होते हैं वो काफी रिएक्टिव होते हैं। रिएक्टिव क्यों होते हैं? क्योंकि इनके पास इनकम्प्लीट वैलेंस शेल होता है, इसीलिए कभी ये अकेले नहीं पाए जाते हैं। अगर नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर मिलेगा तो N2 के फॉर्म मिलेगा। ये सोचेगा कि भाई हमको नाइट्रोजन मिला है तो N मिलेगा, नहीं, एलोन नाइट्रोजन एटम के फॉर्म में नहीं मिलेगा। वैसे ही हाइड्रोजन का केस है, आपको एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन सिर्फ H नहीं मिलेगा, H वहां पे H2 मिलेगा, क्योंकि वो हाइड्रोजन अकेले इतना रिएक्टिव होता है कि वो रह ही नहीं सकता, वो किसी से रिएक्शन करके रहेगा, या तो खुद हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके रहेगा या किसी कंपाउंड के साथ रिएक्ट करके रहेगा। वैसे ऑक्सीजन का मसला है, ऑक्सीजन अकेले एग्जिस्ट नहीं करेगा कि अकेले तो बहुत रिएक्टिव होता है, क्योंकि वो ढूंढता रहेगा भाई कि मुझे दे दो भाई, मुझे मेरा ऑक्टेट कंप्लीट करना है। तो ऑक्सीजन क्या करेगा, या तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेगा या ऑक्सीजन किसी दूसरे कंपाउंड के साथ रिएक्ट करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट करेगा। तो पूरे chemistry में रिएक्शन का मतलब ही है कि अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करना या अपनी स्टेबिलिटी को मेंटेन करना, अपने खुद को स्टेबल हो जाना, ठीक है। अब है अमोनिया। अमोनिया आपको ये जितने एग्जांपल्स एनसीईआरटी के एग्जांपल्स हैं, अमोनिया है एन एच थ्री कहते हैं इसको। अब अमोनिया में देखिए नाइट्रोजन के पास मैंने बताया था वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं इसमें, पांच होते हैं, ठीक है। अब एन एच थ्री है और हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, एक है, इसको एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करना है। तो अमोनिया ने कहा सुन भाई तू ऐसा कर, तू अपने तीन इलेक्ट्रॉन मुझे दे दे और मैं तुझे तीन इलेक्ट्रॉन तुझे देता हूं, तेरा भी काम हो जाएगा, तेरा डुप्लेट कंप्लीट हो जाएगा और मेरा ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। कैसे? ये हाइड्रोजन साहब अपने एक इलेक्ट्रॉन शेयर किए, यहाँ पे हाइड्रोजन साहब अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किए और यहाँ पे है हाइड्रोजन साहब अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किए। अब देखिए एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो इस तरह से नाइट्रोजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। मैं इलेक्ट्रॉन्स को ब्लैक से कर देता हूं, एक इलेक्ट्रॉन दो दो चार दो छह दो आठ, ठीक है। और ये होगा हाइड्रोजन का कंप्लीट ऑक्टेट डुप्लेट, ठीक है। तो देखिए डुप्लेट वाला जो कंडीशन है कि वो दो ही एलिमेंट है, एक है हीलियम, दूसरा है हाइड्रोजन। यही डुप्लीकेट डुप्लेट करते हैं, वरना जितने भी एलिमेंट्स है पीरियोडिक टेबल में वो सब ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। अब है मीथेन। तो ये जो कंपाउंड देख रहे थे, क्लोरीन देख रहे थे, ऑक्सीजन देख रहे थे, ये सब। अब देखेंगे carbon compounds, मतलब ऐसे कंपाउंड जो carbon और carbon से बनते हैं। मीथेन देखिए, carbon के पास है चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब भाई ये तो चार ना किसी को लूज कर सकता है, ना किसी से चार इलेक्ट्रॉन ले सकता है, तो अब ऑप्शन का होता है शेयरिंग। तो भाई ये चलो भाई ये बेचारा दौड़ के गए हाइड्रोजन के पास, तो कितने हाइड्रोजन के पास, एक हाइड्रोजन के पास नहीं, चार हाइड्रोजन के पास गया। कहे भाई देखो तुम चाहो हाइड्रोजन अपने अपने के इलेक्ट्रॉन मुझे दे दो, अब मैं दो, दो मत, मतलब टोटली मत दो, तुम अपने मेरे साथ शेयर कर लो, मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन तुमसे शेयर कर देता हूँ, चारों से चार इलेक्ट्रॉन शेयर करूंगा, तुम्हारा भी भला हो जाएगा चारों का, मेरा भी भला हो जाएगा। तो इन्होंने कहा ठीक है भाई, जब तुम शेयर करो तो कर ही लो शेयर। तो हाइड्रोजन साहब अपना शेयर किए, यहाँ पे, यहाँ पे हाइड्रोजन अपना शेयर किया, यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ शेयर किया और यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ शेयर किया, चारों ने शेयर किया और एक बॉन्ड बना, ये बॉन्ड बना, ठीक है, ये बॉन्ड बना इनके बीच में। जब बॉन्ड बन गया तो भाई ये देखिए हाइड्रोजन साहब ये खुश हो गए, चल भाई मेरा भी काम हो गया, टू इलेक्ट्रॉन चाहिए था मेरे आउटर में, ये भी खुश हो गए, मुझे भी टू इलेक्ट्रॉन चाहिए थे, ये भी खुश हो गए, मुझे भी टू इलेक्ट्रॉन चाहिए थे, और ये भी खुश हो गए, मुझे टू इलेक्ट्रॉन चाहिए थे। तो चारों हाइड्रोजन खुश। अब carbon की बारी, carbon साहब का चल भाई मेरा भी तो हो गया, ये तो देख लो, मुझे भी तो आठ इलेक्ट्रॉन मिल गए, तो यहाँ पे carbon का भी वैलेंसी कंप्लीट हो गई और, अ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट हो गए, तो carbon भी खुश और हाइड्रोजन भी खुश, सबका काम भी चल रहा है। तो इन दिस वे मीथेन का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा ये कुछ ऐसा होगा। मैं यहाँ पे डॉट लाइक स्ट्रक्चर दिखाते हैं, ये, ये है आपको इलेक्ट्रॉन। अब देखिए शेयरिंग हर हाइड्रोजन से एक एक इलेक्ट्रॉन का हुआ है, एक इलेक्ट्रॉन carbon ने किया, एक, एक, एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन से किया, तो बॉन्ड कैसा होगा, सिंगल बॉन्ड होगा, ठीक है। इसलिए मीथेन का लिखते हैं फॉर्मूला कुछ ऐसा लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए आ गया मीथेन CH4। चलिए मीथेन के बारे में कुछ जान लेते हैं। केमिकल फॉर्मूला होता है मीथेन का CH4 होता है। फिर, अ, यूजफुल, अ, यूज्ड एज फ्यूल, हम जो घर में इस्तेमाल करते हैं ना एलपीजी, सीएनजी वगैरह जो गाड़ी में इस्तेमाल होता है, या जितने भी फ्यूल होते हैं लगभग सारे फ्यूल में आपको मीथेन मिलता है, CH4 मिलता है, ठीक है। और, अ, क्योंकि फ्यूल का बर्न करके हम उससे हीट एनर्जी या हीट या लाइट हम देते हैं, ये हम पढ़ेंगे केमिकल रिएक्शन इसी चैप्टर में, chemical reaction of carbon compounds में, कंबशन वाले पार्ट में देखेंगे। खैर यहाँ पे देखिए, अच्छा ठीक है, अब यहाँ से बेसिकली अब हम लोग, अ, मूव कर रहे हैं कि कोवेलेंट compounds तो हमने बता दिया, अब हम carbon compounds कैसे लिखेंगे, इसका नोमेनक्लेचर कैसे होगा, carbon compounds किससे कितना बॉन्डिंग कर सकते हैं, वो सारी चीजें हम यहाँ से प्रोसीड करेंगे। इससे पहले मैं एक बार रिवाइज करा दूं। हमने देखा कि कोई भी चीज, अ, आयोनिक कंपाउंड क्यों बनता है, फिर लो-, अ, अ, आयोनिक compounds के मेल्टिंग पॉइंट से बॉइलिंग पॉइंट्स क्यों ज्यादा होते हैं, ये मैंने पिछले लेक्चर में बता रखा है, यहाँ पे उतना डिस्क्राइब नहीं करना था। लेकिन जो फोर्स है आयोनिक कंपाउंड के अंदर, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो कि ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना है, इसी की वजह से उनके जो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट होते हैं काफी शार्प होता है। फिर हमने देखा कोवेलेंट बॉन्ड किसे कहते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड के रीजंस क्या है कि कोई ची-, कोई का, कोई एलिमेंट या एटम कोवेलेंट बॉन्ड ही क्यों बना रहा है, ठीक है। फिर हमने देखा कोवेलेंट बॉन्ड जो है आपको, अ, किस किस मॉलिक्यूल में पाया जाता है, डॉट मैंने स्ट्रक्चर बनाया, ऑक्सीजन में कैसे शेयरिंग हो रहा है, हाइड्रोजन में कैसे शेयरिंग हो रहा है, अमोनिया में कैसे हो रहा है, नाइट्रोजन में कैसे हो रहा है और लास्टली मीथेन में कैसे हो रहा है। नाउ हम यहाँ से, अ, चैप्टर को, अ, और, अ, आगे की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो केमिकल फॉर्मूला मीथेन का बता ही दिया, use fuel, component of biogas and CNG भी बता दिया, simplest compound form by the carbon, याद रखिएगा CH4 is the simplest compound of the carbon, सबसे सिंपलेस्ट कंपाउंड है carbon, इससे छोटा कोई carbon का कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। ये carbon इट्स कंपाउंड है ना, इसका एक अलग ही ब्रांच होता है chemistry में, ऑर्गेनिक chemistry से कहते हैं वो, उसमें तो carbon और हाइड्रोजन सर ही मिल करके और कुछ एलिमेंट्स नाइट्रोजन ऑक्सीजन है, ये मिल करके वो पूरा एक ब्रांच ही है, ठीक है। लेकिन carbon compounds, carbon, carbon का कोई सिंपलेस्ट कंपाउंड है, मतलब इससे छोटा कोई कंपाउंड एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता, वो क्या है, वो है मीथेन। कौन है? मीथेन साहब है, ठीक है। Bond which are formed by the sharing of an electron pair between two atoms is known as covalent bond. ये तो भाई बता दिया भाई कितना बार।
देखिए एक चीज है, मैं चीजों को बार बार बोलता हूं क्योंकि आपको चीजें स्ट्राइक करती रहे दिमाग में, ठीक है। एक चीज को मैं तीन चार बार रिपीट करता हूं ताकि आप इस लेक्चर को जब देखें तो ख्याल रहे कि सर आखिर में किसी चीज को देखिए वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया या आपको रिएक्टिविटी, इसमें मैं काफी जोर देता हूं क्योंकि ये पूरे chemistry की जान है। chemistry अगर आपको अच्छे से समझनी है तो ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको आने चाहिए। बेसिक कॉन्सेप्ट आता है chemistry कुछ नहीं है, चल भाई सब समझ में आ रहा है, रिएक्शन क्यों हो रहा है, रिएक्शन क्यों नहीं हो रहा है, रिएक्शन कैसे प्रोसीड करेगा। बस ये जो है ये बेसिक कंसेप्ट आपको पता होनी चाहिए। आयनिक बॉन्ड क्या है, कोवेलेंट बॉन्ड क्या है, ठीक है। Now why covalent, covalent compounds have weak melting and boiling points बता दिया है। Covalent bonded molecules seem to have strong bonds within the molecule, मैंने बताया था मॉलिक्यूल्स के अंदर carbon compounds के अंदर, मतलब कंपाउंड विद इन द कंपाउंड जो बॉन्ड है वो तो स्ट्रांग है। जैसे देख लीजिए सी एच सी एल थ्री जो मैंने पहले बता दिया है, आप समझ में आया सी एल सी एल क्यों लिख रहा था मैं, ये शेयरिंग हो रहा था। तो ये जो बॉन्ड है ये तो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, लेकिन अगर C S C L three और लाइए, ये, ये जो बॉन्ड है दो कंपाउंड के बीच में, ये वीक बॉन्ड है, इसलिए इनका वीक, अ, मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो यहाँ देखिए strong bonds within the molecule but intermolecular, inter मतलब होता है इन बिटवीन, मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स होता है वो वीक है। क्या है? इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो है मॉलिक्यूल्स के बीच में, that is a one molecule, that is other molecule, इन दोनों मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स है वो काफी वीक है, इसलिए इनका weak melting point and boiling point होगा। ये तीसरी बार मैंने आपको बता दिया इस लेक्चर में। This gives to weak melting point and boiling point of covalent compound. Now allotropes, allotropes को बता दिया। एलोट्रॉप्स किसे कहते हैं? Pure carbon occurs in different forms in nature with widely varying physical properties. Allotropes उसे कहते हैं कि एक ही एलिमेंट का अलग अलग फॉर्म में नेचर में एग्जिस्ट करना और जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज भी काफी अलग अलग होती है। फॉर एग्जांपल carbon का एलोट्रॉप्स डायमंड जो सिर्फ carbon से बना हुआ है, ग्रेफाइट जो सिर्फ carbon से बना हुआ है, फ्लोरीन जो वो भी सिर्फ carbon से बना हुआ है। तो सर जब स-, तीनों carbon से बने हुए तो तीनों अलग अलग क्यों पढ़ा रहे हैं भाई? इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि तीनों का जो स्ट्रक्चर है, जो फिजिकल, अ, प्रॉपर्टीज है, जो केमिकल प्रॉपर्टीज है, वो तीनों आपस में अलग अलग है, इसीलिए तो एलोट्रॉप्स कहा है हमने। ओके, सो एलोट्रॉप्स क्या है? Pure carbon occurs in different forms in nature with widely varying physical properties. For example, diamond. और ये ncert में एक बॉक्स में करके दिया हुआ है, इसलिए मैंने इस चीज को यहाँ पे, अ, बताया है। डायमंड के बारे में देखिए भाई, देखिए डायमंड आखिर में इतना कॉस्टली क्यों होता है पता है आपको? जो डायमंड का जो बनने का प्रोसेस है ना, पहले तो नेचुरल प्रोसेस देख लीजिए भाई, बहुत हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे जब carbon, प्योर carbon फॉर्म को जब कंप्रेस करते हैं तब जाके डायमंड का रूप लेता है।
तो इसीलिए इसका जो प्रिपरेशन का जो मोड है ना, ये इतना ज्यादा टफ होता है या इतना ज्यादा लेंदी होता है या एक्सपेंसिव होता है ना, इसलिए डायमंड काफी महँगा होता है। और दूसरी बात, उसमें जो चमक होती है वो, वो सब आप आगे जाकर के देखेंगे टू, फिजिक्स, फिजिक्स में, लाइट चैप्टर में। पर डायमंड का फॉर्मेशन इतना, इतना मतलब कि, मतलब आप यूँ कह लीजिए कि उसके लिए जो रिक्वायरमेंट है, जो एक्सटर्नल रिक्वायरमेंट है, वो काफी ज्यादा हाई होता है। डायमंड जो फॉर्मेशन वो मैंने यहाँ पे लिखा अभी, वो काफी हाई टेम्परेचर प्रेशर पे जब अप्लाई करते हैं तब जाकर के डायमंड बनता है। मतलब ऐसा टेम्परेचर प्रेशर जो नॉर्मल लाइफ में आप एग्जिस्ट, लैब में आप उस चीज को बना ही नहीं सकते, मेंटेन नहीं कर सकते in general. So each carbon atom is bonded to four, यहां देख लीजिए में एरर है, इंसानी है भाई, एरर हो जाता है। फोर carbon एटम्स, देखिए डायमंड में क्या होता है, एक carbon कितने carbon से जुड़ा होता है, चार अलग अलग carbon से, ठीक है। अरे देख लो ना ये स्ट्रक्चर, देखो हर carbon एक दो तीन चार, तो each carbon atom is bonded to four carbon, four carbon atom. Hardest substance on earth, पूरे अर्थ पे सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस अभी तक जो नोन है वो कौन सा है, डायमंड है। Synthesized by subjecting pure carbon to very high pressure and temperature. Synthesized by subjecting pure, अच्छा ये सिंथेसाइज मतलब बनता कैसे है, प्योर carbon को very high pressure and temperature पे जब रखते हैं तब जाकर डायमंड अपना रूप लेता है। समझ में आया? डायमंड के बारे में आप इतना ही जानिए। फिर है ग्रेफाइट। देखिए ग्रेफाइट भी आपको एलोट्रॉप है carbon का, ये सिर्फ carbon से बना हुआ है। इसमें अंतर क्या है, इसमें एक carbon, भाई साहब एक carbon सिर्फ तीन carbon से मिले हुए होते हैं। तो सर इसका वैलेंसी कैसे कंप्लीट होता है? आप तो कह रहे थे कि carbon के पास टोटल एट इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन। यहाँ तो तीन ही शेयरिंग हो रहा है, जब तीन बॉन्ड बन रहा था छह इलेक्ट्रॉन हुए ना सर। अरे दोस्त किसी से ये डबल बॉन्ड बना रहा है, शेयरिंग तो चार इलेक्ट्रॉन करेगा ये, तो किसी इससे डबल बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। अब देखिए ग्रेफाइट के बारे में देखिए, each carbon atom is bonded to other three carbon atoms, ठीक है। ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर देख लीजिए, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, लेयर वाइज होता है, एक layer, second layer, third layer, first layer, तो आपस में लेयर वाइज होता है, इन लेयर के बीच में बॉन्ड होता है, ठीक है। In the same plane giving to the hexagonal array, ये जो होता है कुछ ऐसा होता है दोस्त, ये हो गया एक लेयर और इसके नीचे होगा ये दूसरा लेयर, ठीक है। तो ये हेक्सागोनल होता है, कैसा होता है, हेक्सागोनल, हेक्सागोनल एरे का लेयर्स होते हैं, हेक्सागोनल एरे हेक्सागोनल शेप का होता है और एक के ऊपर एक ये लेयर वाइज होते हैं। इसी लेयर की वजह से एक के ऊपर एक लेयर होता है, ये स्लिपरी होता है, मूवेबल होता है। क्या होता है, मूवेबल होता है।
वो आगे आएगा। देखिए double bonds are present in this to satisfy the valence electron, मैंने बताया, ये चीज समझा दिया। Hexagonal arrays being placed in layers one above the other, और ये एक दूसरे के ऊपर होते हैं तो इसलिए स्लिपरी होता है, स्मूथ होता है, इसीलिए इसका लुब्रिकेंट के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। किसमें? ऐसे इंजन में जो काफी हाई टेम्परेचर पे काम करते हैं। कोई इंडस्ट्री है जिसमें इंजन है जिसका, अ, अ, जो काफी हाई टेम्परेचर पे काम कर रहा है, अ, अगर उसमें लुब्रिकेंट की जरूरत है तो हम उसमें क्या इस्तेमाल करते हैं? ग्रेफाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं, करते हैं। क्यों करते हैं ग्रेफाइट का इस्तेमाल? देखिए ग्रेफाइट का जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट है ना काफी हाई होता है, ये एक्सेप्शन है। ग्रेफाइट तो वैसे एक्सेप्शन है, आपको पता है कि ग्रेफाइट एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी भी करता है। Diamond conductor, conductor of electricity नहीं है, याद रखिएगा। Graphite is a conductor of electricity, ठीक है। और कंडक्टर, कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्यों ग्रेफाइट? वो इसलिए है भाई क्योंकि ग्रेफाइट के अंदर carbon पे एक इलेक्ट्रॉन होता है, लोन इलेक्ट्रॉन होता है, वही इलेक्ट्रॉन कंडक्ट करने में मदद करता है, ठीक है। Smooth and slippery, conduct electricity, लेकिन डायमंड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है। तीस, दो, अ, तीसरा एलोट्रॉप है फ्लोरीन। ये कुछ फुटबॉल लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ऐसे बहुत सारे एलोट्रॉप्स देखे गए, पर एक इलेक्ट्रॉप्स, एलोट्रॉप्स, अ, मतलब, अ, ऐसे स्ट्रक्चर्स बहुत सारे अलग-अलग स्ट्रक्चर्स ऑब्जर्व किए गए, लेकिन एक बहुत फेमस स्ट्रक्चर निकल के आया, that is C sixty. एक ऐसा स्ट्रक्चर दिखा, अ, काफी डोम लाइक स्ट्रक्चर था। अरे डोम जाती नहीं, डोम गुंबद type. <laughs> So allotropic form of carbon है फ्लोरीन, और, और ये जो एलोट्रॉप है ये टोटली कितने carbon से बना हुआ है, ये स्पेसिफिकली इसके कैटेगरी में और भी बहुत सारे, अ, अ, स्ट्रक्चर के, अ, एलोट्रॉप्स आते हैं, पर स्पेसिफिक है। तो ये जो है फ्लोरीन है, ये सी सिक्सटी carbon से मिलकर बना हुआ है। Carbon से arrange in the shape of football. आप जब इसको देखिएगा तो ये शेप ऑफ फुटबॉल की तरह दिखेगा। Look like a geodesic dome designed by architect Buckminster Fuller, the molecule was named fluorine. तो इसका फ्लोरीन नाम क्यों पड़ा है? क्योंकि देखिए यूएस आर्किटेक्ट हैं बकमिनिस्टर फुलर है, उन्होंने जियो, जियोडेसिक डोम बनाया है, उसी डोम के जैसा ये, अ, प्रतीत होता है, वैसा ही दिखता है ये, इसीलिए इसको, अ, फ्लोरीन कहा गया, ठीक है। इन एक्चुअल इसका शेप कैसा होता है? फुटबॉल लाइक स्ट्रक्चर होता है, और इसमें टोटल कितने carbon होते हैं? C sixty. अब चलिए ncert के कुछ क्वेश्चंस भी देख लीजिए कि what will be the electron dot structure of carbon dioxide which has the formula CO2। क्या बेटा? CO2। भाई हमको पता है carbon के पास है चार इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल में, दो ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन दो है, तो भाई ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन की कमी है? सर ऑक्सीजन के पास तो दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, क्योंकि उसके वैलेंस शेल में तो छह इलेक्ट्रॉन है, उसको दो इलेक्ट्रॉन कहीं से चाहिए। तो CO2 का मतलब क्या है? एक carbon दो ऑक्सीजन, तो चलो भाई दो ऑक्सीजन लिख दिए हम।
तो एक ऑक्सीजन को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए? दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। ये अपना carbon दो इलेक्ट्रॉन इधर दे दिया और ये carbon अपना दो इलेक्ट्रॉन इधर दे दिया, हो गया ना भाई। ये देखिए यहाँ पे carbon साहब सेटिस्फाइड हो गए और यहाँ पे ये का ऑक्सीजन साहब का सेटिस्फाइड हो गए और यहाँ पे टोटल ऑक्सीजन ना समझ में आएगा। चलो इसको डायग्राम अच्छे से बना देते हैं भाई, देख लो। ये देखो carbon है, इनका दो इलेक्ट्रॉन, इनमें टोटल चार इलेक्ट्रॉन होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। ये ऑक्सीजन साहब हैं, इनमें छह इलेक्ट्रॉन है। ये ऑक्सीजन साहब है, इनमें छह इलेक्ट्रॉन है। carbon साहब तो चार इलेक्ट्रॉन शेयर करने के लिए बैठे हुए हैं, भाई आओ कोई शेयर करो हमसे, हमको स्टेबल करो। तो ऑक्सीजन साहब को भी दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो अभी दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये शेयर करेंगे या आपको ट्रांसफर करेंगे, पर यहाँ शेयरिंग है। तो ऑक्सीजन साहब क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन carbon का ले लेंगे इधर और ये दूसरा ऑक्सीजन साहब ले लेंगे दो इलेक्ट्रॉन carbon का इधर से। अब ये देखिए ये होगा टोटल आठ इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन कंप्लीट, मस्त। ये देखिए इनका हो गया आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट, ऑक्सीजन मस्त। अब यहाँ देखिए carbon भी तो आठ इलेक्ट्रॉन हो गया भाई, सबका हो गया भला। That is the dot structure of CO2, carbon dioxide. ठीक है, आगे देखिए। So what would the what would be the electron dot structure of a molecule of sulfur which is made of eight atoms S8? अरे वहां देख रहे थे आप H2 कैसे था, H H एक एक इलेक्ट्रॉन, Cl2 CLL। अब यहाँ पे सल्फर जो है नेचर में S8 के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो भाई इसका डॉट स्ट्रक्चर कैसा होगा? चलिए सल्फर का एक बार वो बना लेते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह होगा सल्फर में, छह ही होगा, ठीक है। ये आ, मैंने बताया कि इन नेचर सल्फर भी रिएक्टिव एलिमेंट है और ये नेचर में एग्जिस्ट कैसे करता है, S8 के फॉर्म में करता है, और भी फॉर्म में करता है, पर यहाँ पे क्वेश्चन में S8 के फॉर्म में दिया हुआ है तो S8 का देखेंगे। देखिए यहाँ पे हिंट भी दे रखे हैं ncert के सामने, the eight atoms of sulphur join together in the form of a ring. क्या है? रिंग। चलिए S8 को देखते हैं, किसको देखते हैं? S8 को। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, हो गया आठ। अब देखिए क्या है कि ये अपने एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शेयर करेगा, एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शेयर करेगा, एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन यहाँ शेयर करेगा, यहाँ शेयर करेगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, एक एक इलेक्ट्रॉन। तो हर सल्फर दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं, ठीक है, आ, आ, अगल बगल के दो इलेक्ट्रॉन से। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं सल्फर के पास दोस्तों? छह, जिसमें से चार इलेक्ट्रॉन है और दो इलेक्ट्रॉन तो शेयरिंग में जा रहे हैं, तो चार इलेक्ट्रॉन यहां बना दो। अब यहां देख लीजिए दो बच्चों, ये देखिए सल्फर का हो गया ऑक्टेट कंप्लीट। फिर आप इनका भी देखिए, अरे भाई सर इसका भी कंप्लीट हो गया, क्या बात है सर। फिर आप इसका देखिए सर, इसका भी कंप्लीट हो गया। इन द सेम वे इनका, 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 इनका सबका कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इन दिस वे एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनेगा जिनका सबका valency, uh, valence electrons outermost shell में uh, कंप्लीट हो जाएगा और ऐसे एस एट मॉलिक्यूल के फॉर्म में नेचर में एग्जिस्ट करता है, ठीक है।